नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Sonam's gardening passion पर। ये देखिए, मेरे garden में से ही बहुत बड़ा सांप निकला। मेरा निकला है दो दिन तीन दिन पहले। मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य सिर्फ इतना था कि आप सभी को मैं दिखा सकूँ कि अगर आप gardening करते हैं तो अपने गार्डन को, अगर आप स्पेशली आप ज़मीन पर gardening करते हैं तो अपने गार्डन को साफ़ सुथरा रखिए। अदरवाइज़ जो ये जीव जंतु होते हैं या आसपास घूमते रहते हैं तो साफ़ सुथरा आप रखेंगे तो इनके आने का डर कम रहेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये वीडियो मैंने उस दिन बनाया था और इसे देख के इतना डर लग रहा था, कम से कम ये छः फीट का, छः फीट से कम नहीं होगा ये सांप। बहुत ही मतलब ऐसा लग रहा था कि इसको देख के इसे रूह काँप जा रही है। बहुत ही डर लग रहा था, बहुत लंबा सांप और इसने बहुत दिनों से यहाँ पर घर बना लिया था हमारे kitchen garden के आसपास। तो इसीलिए अगर आप ज़मीन पर gardening करते हैं तो अपने आसपास के एरिया को clean और साफ़ सुथरा रखिए। इसके बाद जब हमने ये सांप देख लिया, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम ही मैंने देखा है, इसके बाद देखने के बाद क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी बारिश के मौसम में बहुत सारी झाड़ियाँ हो गई थी ग्रीन ग्रीन, और जिसकी वजह से ये सांप जो है यहीं पर आसपास घूम रहे थे और यहाँ पर इसने अपना घर बना लिया था। अब इसे पकड़ने में जो मशक्क़त हुई वो भी मैं आपको बता दूँ। और मुझे तो ये सबसे बड़ा डर लगा कि इतने दिनों से ये यहीं रह रहा था और फिर भी हम जो है इतनी gardening करते थे, आसपास आते थे जाते थे, पर एक बार तो मुझे दिखाई दिया था, लेकिन मुझे लगा कि क्या बोलते हैं चला गया होगा। ये थोड़ा सा जो है एरिया यहाँ पे थोड़ा जंगल टाइप है तो यहाँ पे सांप आते जाते रहते हैं तो चला गया होगा, पर मुझे ये नहीं पता था कि ये मेरे गार्डन के पास ही घर बना के रह रहा है। तो फिर मेरे हस्बैंड और मैं जो है gardening कर रहे थे उस दिन, और हमने सडनली जो है मेरे हस्बैंड ने आ, देखा कि कुछ तो आवाज़ आ रही है पत्तियों के बीच से, कुछ तो आवाज़ आ रही है। तो उन्होंने क्या किया कि देखा उसे ध्यान से, तो देखा कि कोई सांप जो है उसकी पूंछ जो है अंदर जाते हुए दिखाई दी उनको, जैसा कि मैंने फ़ोटो लगाया है, जाते हुए दिखाई दी उन्होंने उनको। तो वो उन्होंने मुझे बताया। तो कुछ वहाँ के जो लोकल लोग थे और जो वॉचमैन वगैरह थे, उन्होंने कहा कि क्या बोलते हैं इसे मार देते हैं, लेकिन फिर मैंने मना किया कि नहीं मारोगे क्या ऐसे जीव जंतु को, ये तो चले जाते हैं, लेकिन इसने घर बना के रखा है तो ठीक है हम snakecatcher को बुला लेते हैं, उससे ही ये पकड़वा देंगे। तो कम से कम ये देखिए ये मेरा गार्डन है, यहीं से हम जो है एंट्री लेते हैं मेरे गार्डन की तरफ से, ये यहाँ से ये देखिए मैंने आपको ऑलरेडी जो है अपने kitchen garden के टूर में ये वीडियो गार्डन दिखाया हुआ है। यहाँ से हम जाते हैं और यहीं से रास्ता बना हुआ है उस साइड जाने के लिए, हमारे बैक गार्डन में जाने के लिए। तो यहाँ से ही हम आते जाते रहते हैं। और ये जो सांप है, आइए मैं दिखाती हूँ कि ये सांप कहाँ पर छुपा हुआ था। बहुत ही मतलब ऐसा लग रहा था कि उसे देख के एकदम बहुत डर लग रहा था। ये देखिए यहीं पर ये नीम का पेड़ है हमारा, और यहीं पर ये देखिए जैसा कि आपने देखा होगा वीडियो में, यहीं पर वो जो सांप है वो छुपा हुआ था। ये अभी तो इस पर पत्थर रखा हुआ था, इसीलिए पतला छेद होने के कारण वो आराम से इसमें चला जा रहा था, चला आ रहा था। तो ये हमने ये पत्थर हटाया उस दिन snakecatcher ने उसे पकड़ने के लिए, तो ये खुला हुआ है, इसी के अंदर वो छुपा था। ये जो ग्रिल है इसी से जो है, ग्रिल नहीं, इसे फेंसिंग जो है हमारे गार्डन को घेरा गया है, तो उस साइड से कोई भी जीव जंतु जो है इस साइड बचते है। उसके बाद जो देखिए जंगल झाड़ियाँ हैं, हमने थोड़ी सी इसको कटवाई है, साफ़ करवाया है हमने उस साइड का, ताकि हमें जो है क्लियरली दिखाई दे अगर कुछ भी हो तो। और यहीं से हम आते जाते हैं, इवन जो हमारा एक बच्चा है बच्चा है हमारा, वो भी यहीं से आता जाता है जाता है। तो हमने कभी तो इतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि हाँ gardening अगर आप कर रहे हैं तो आप अपने आस-पास के एरिए को ज़रूर साफ़ रखें, क्योंकि जो ये जो झाड़ खंझाड़ियाँ होती हैं इसमें ही ज़्यादा छुपते हैं आके और मीन्स आपके लिए ख़तरा बन सकते हैं। तो आप ज़रूर ध्यान रखें इस बात का। ये देखिए यहीं पर वो सांप जो है निकला हुआ था। और वो snakecatcher भी जब हमने बुलाया तो वो ऑलरेडी कहीं गया हुआ था snake पकड़ने के लिए, तो वो कम से कम दो घंटे लगे उसे आने में। और दो घंटे तक हम जो है इसकी इसे देखते रहे यहाँ पर कि सांप अंदर ही बैठा हो, कहीं भाग ना जाए। तो हमने देखा और कम से कम दो घंटे के बाद जब snakecatcher आया तो उसने सांप को पकड़ा। तो आप भी जो है अपने, अगर आप ज़मीन पर gardening करते हैं तो स्पेशली आप ध्यान दीजिए कि आपके आसपास का जो एरिया हो वो साफ़ हो, क्योंकि अगर साफ़ नहीं होगा तो वहाँ पे ऐसे ही जो है सांप वगैरह छुप जाते हैं। अभी हम यहाँ का भी जो एरिया है हमें क्लीन करवाना है पूरा। हमने एक जो है लेबर लगवाया है, उसने साइड साइड का तो कट कर दिया अभी, और मतलब डेली वो आके काम कर रहा है, वो कट कर रहा है, तो उसी हिसाब से हम साफ़ करवा रहे हैं। अब हमें हमेशा साफ़ रखना पड़ेगा, क्योंकि अब एक बार जो चीज़ हम देख लेते हैं तो हमारा दिल जो है डर जाता है। तो देखिए अब gardening तो चलती रहेगी, पर
अब ख्याल रखना पड़ेगा। तो आप भी gardening करते रहें और सेफली gardening करें।